हम जब कभी किसी बड़े बड़े धर्म सम्मेलन में जाते हैं, किसी बड़े विद्वान का पुस्तक पढ़ते हैं, प्रायः ऐसी काल्पनिक या रोमांचिक कहानियां मिलती हैं जिसमें स्वर्ग और नर्क की बहुत बड़ी बड़ी कल्पनाएं बताई गई हैं। बहुत बड़े बड़े उदाहरण दिए होते हैं, स्वर्ग के विश्लेषण दिए होते हैं, नर्क के विश्लेषण दिए होते हैं, स्वर्ग में जाने के मार्ग भी सुझाए जाते हैं और नर्क की कुरीतियों का भी वर्णन मिलता है। नर्क का द्वार बताया जाता है, स्वर्ग का द्वार बताया जाता है। ये क्या है? स्वर्ग क्या है? नर्क क्या है? धर्मशास्त्रों में वर्णित स्वर्ग नर्क सभी को रोमांचित करते हैं, पर आज तक किसी ने देखा नहीं है, चाहे ये अन्यंत्र भले कहीं न हो, स्वर्गलोक या नर्कलोक, परंतु मेरे हिसाब से इस धरती पर अवश्य है। इस दुनिया का हर व्यक्ति इसका अनुभव भी करता है, पर समझता नहीं है। यही स्वर्ग जैसे सुख हैं और इसी धरती पर नर्क जैसे दुख भी हैं। जिस समाज या घर में शांति, सद्भाव और भाईचारा का समावेश होता है, वही तो घर स्वर्ग है, क्योंकि वहां सुख है, समृद्धि है, भाईचारा है, मेल मिलाप है, एक दूसरे में स्नेह है, आत्मीय लगाव है। इसके विपरीत जहां इसका अभाव है वही तो नरक है। नर्क और स्वर्ग इसके अलावा कुछ भी नहीं है। नर्क में केवल व केवल हिंसा, घृणा, द्वेष और अशांति के सिवा कुछ नहीं होता है। स्वर्ग और नर्क की परिभाषा भी यही है। यह पूर्णतः मनुष्य पर निर्भर करता है कि वह किसकी स्थापना करना चाहता है। इसके लिए अन्य कोई कारक जिम्मेदार नहीं होते हैं। गीता के सोलहवें अध्याय में श्री कृष्ण भी कहते हैं, स्वयं का नाश करने वाले नरक के तीन द्वार हैं, काम, क्रोध और लोभ। आत्म कल्याण चाहने वाले पुरुष को इसका परित्याग कर देना चाहिए। जो इसके बसवर्ती होकर जीते हैं उन्हें न कभी सुख मिलता है न कभी शांति। मानस के सुंदरकांड में बाबा तुलसीदास भी रावण से विभीषण के माध्यम से यही कहते हैं, हे नाथ, काम, क्रोध, मोह और लोभ नरक के पंथ हैं, इसका परित्याग कीजिए। वह नहीं माना, परिणाम पूरा दुनिया जानता है। वस्तुतः संसार में होने वाले सभी अपराधों के मूल में यही तीन चीजें हैं, काम, क्रोध, लोभ। ये किसी भी बुराई के सींचने वाले खाद, बीज और जल कहे जा सकते हैं, जो दुनिया को नरक बनाने में अपनी मुख्य भूमिका निभाते हैं।
काम से तात्पर्य केवल काम वासना से न होकर मनुष्य के मन में उत्पन्न होने वाली समस्त इच्छाओं से है, जिसकी पूर्ति में वह सदा यत्नशील रहता है। इस दृष्टि से काम मानव जीवन के उद्देश्यों की प्राप्ति में सहायक है और अनैतिक कामनाएं मनुष्य के नरक के द्वार खोल देती हैं, अर्थात केवल दुख और अशांति को जन्म देती हैं। इसी प्रकार क्रोध और लोभ भी अनर्थ के मूल हैं, ये भी सदा पारिवारिक एवं सामाजिक अशांति का कारण बनते हैं। अतः सभ्य समाज की स्थापना के लिए इनका परित्याग करना अति आवश्यक है और इसे करना ही होगा। यदि आप अपने घर को स्वर्ग बनाना चाहते हैं तो आप अपने घर में इस चीज़ का त्याग करें। यदि आप अपने मोहल्ले, कस्बे, गांव को बनाना चाहते हैं तो आप अपने गांव, मोहल्ले, कस्बे में लोगों को प्रेरित करें, जागरूक करें और इस तरह के क्रोध से, मोह से, लोभ से, पाप से बाहर निकालें। अर्थात इस तरह की सतत प्रक्रियाओं से एक दिन हमारा पूरा विश्व स्वर्ग हो जाएगा और जिस स्वर्ग में जाने की हम कल्पना करते हैं उस स्वर्ग की देवता स्वयं धरातल पर आने के लिए व्याकुल हो जाएंगे।